StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. Hindu and Buddhist heritage of Indonesia. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, indonesia अपनी रिच हिस्ट्री और सोफिस्टिकेटेड कल्चर के लिए संपूर्ण विश्व में जाना जाता है। यूरोप और एशिया के कमर्शियल सी रूट्स के क्रॉस रोड्स पर स्ट्रेटेजिकली सिचुएटेड होने की वजह से ये आर्किपेलागो बहुत से फॉरेन और एथनिक इन्फ्लुएंसेस से होकर गुजरा है। आज indonesia में डिफरेंट ओरिजिन्स और कल्चर्स के लोगों का निवास है। ये दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम पॉपुलेशन वाला देश है और थर्ड लार्जेस्ट डेमोक्रेसी भी। करीब 17,000 आइलैंड्स पर फैले हुए indonesia को अगर एंड टू एंड यूरोप के मैप पर सुपर इंपोज किया जाए तो इसका स्पैन आइलैंड से लेकर कैस्पियन सी तक होगा। ये करीब 700 लैंग्वेजेस का घर है। वैसे तो indonesia के 242 मिलियन सिटीजन्स में से करीब 210 मुस्लिम्स हैं, लेकिन यहां बाकी रिलीजन्स के भी सब्सटैंशियल पॉपुलेशन मौजूद है। आपको जानकर हैरानी हो सकती है कि आज 4.2 मिलियन से ज्यादा की हिंदू पॉपुलेशन के साथ indonesia दुनिया का फोर्थ हाईएस्ट हिंदू पॉपुलेशन वाला देश है। आज हम indonesia के इसी रिच हिंदू और बुद्धिस्ट हेरिटेज के बारे में बात करने वाले हैं। आइए सबसे पहले indonesia में hinduism के अराइवल और एवोल्यूशन की हिस्ट्री को ब्रीफ में समझते हैं। History of Hinduism in Indonesia. Indonesia में hinduism और बुद्धिज्म के अराइवल से पहले तक यहां की इंडिजिनस पॉपुलेशन एनिमिज्म के फॉर्म्स को प्रैक्टिस किया करती थी। एनिमिज्म रिलीजियस बिलीफ्स का वो कॉन्सेप्ट है जिसके तहत माना जाता है कि सभी लिविंग और नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स और फिनोमेना में स्पिरिट या सोल रिजाइड करती है। फर्स्ट सेंचुरी सीई के दौरान indonesia में ट्रेड नेटवर्क्स के थ्रू पहली बार hinduism का अराइवल माना जाता है। इंडिया से चाइना तक जाने वाले ट्रेड रूट के रास्ते में होने के कारण यहां इंडियन मर्चेंट्स का आना जाना लगा रहता था। ऐसा माना जाता है कि मर्चेंट्स के थ्रू ही पहली बार hinduism यहां इंट्रोड्यूस हुआ। इसके बाद यहां के लोकल रूलर्स ने hinduism को अडॉप्ट करना शुरू कर दिया, क्योंकि वो इस न्यू रिलीजन को अपनी पावर के लिए एक एसेट की तरह देख रहे थे। एशिया इसलिए क्योंकि वो खुद को हिंदू डेटीज की तरह रिप्रेजेंट कर सकते थे और इस तरह अपना स्टेटस बढ़ा सकते थे। प्री एग्जिस्टिंग एनिमिस्टिक बिलीफ्स धीरे धीरे hinduism के साथ ब्लेंड हो जाते हैं और एक नया हाइब्रिड टाइप का hinduism indonesia में डेवलप होता है। इंडोनेशियन लेजेंड्स में हमें प्रिंस आजी साका के बारे में सुनने को मिलता है। ऐसा माना जाता है कि इन्होंने ही संस्कृत और ब्राह्मी स्क्रिप्ट को indonesia में इंट्रोड्यूस किया था। कहा जाता है कि आजी साका फर्स्ट सेंचुरी सीई अराउंड 78 एडी में यहां आए थे और अपने साथ साका कैलेंडर लेकर गए।
इनफैक्ट द्वीपा पर आजी का आना ही साका कैलेंडर की बिगिनिंग को मार्क करता है। इसके बाद 1500 सीई तक indonesia की हिंदू बुद्धिस्ट किंगडम्स ने इसी साका कैलेंडर को फॉलो किया। इसके बाद पाए जाने वाले सभी इंस्क्रिप्शंस भी साका एरा के अनुसार ही एस्क्राइब किए गए हैं। प्रिंस आजी साका को जावा का फर्स्ट हिंदू किंग कंसिडर किया जाता है। इनका सेंट्रल एशिया से इंडिया में आए साकाज के साथ कनेक्शंस होने के कयास भी लगाए जाते हैं। हालाँकि अभी तक इसका कोई एविडेंस नहीं मिल पाया है। indonesia में hinduism का ओल्डेस्ट आर्कियोलॉजिकल एविडेंस भी आजी साका लेजेंड के साथ कोइंसाइड करता है। वेस्ट जावा के पानीटन आइलैंड पर माउंट रक्षा पीक पर एक गणेश मूर्ति मिली है, जो 100 सीई के अराउंड की मानी जाती है। एंशिएंट चाइनीज मैनुअल्स में भी जावा के किसी हिंदू किंग देववर्मन का जिक्र मिलता है, जिसने 132 सीई में हान डायनेस्टी के चाइनीज एम्परर को प्रेजेंट्स भेजे थे। अगर indonesia में हिंदू किंगडम के फुल प्रूफ डेटेड एविडेंस की बात करें तो ये फोर्थ सेंचुरी सीई का है, जो कालीमंतन के कुटाई से हमें मिला है। कुटाई इंस्क्रिप्शंस संस्कृत लैंग्वेज में है और पल्लवा और ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखे गए हैं। ये इंस्क्रिप्शन हमें सेवन यज्ञा स्टोन्स पर मिलते हैं और राजा मूलवर्मन से रिलेटेड इवेंट्स को कमेमोरेट करते हैं। राजा मूलवर्मन अपने फादर राजा अश्ववर्मन और ग्रैंडफादर राजा कुंदुंगा के बाद कुटाई किंगडम के थर्ड जनरेशन किंग थे। अश्ववर्मन और मूलवर्मन दोनों ही संस्कृत नाम है, जबकि कुंडुंगा नहीं। एक थियरी के अनुसार राजा कुंडुंगा द्वारा कुटाई किंगडम एस्टैब्लिश करने के बाद ही यहां हिंदू इन्फ्लुएंस बढ़ना शुरू हुआ था, खासकर उनके बेटे अश्ववर्मन के टाइम से। इनके नाम में वर्मन होना दक्षिण भारत के पल्लव किंग्स के नाम से काफी सिमिलर है, जिससे पता चलता है कि यहां पल्लवाज का स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस रहा होगा। इंस्क्रिप्शंस में राजसूय जैसे यज्ञों की बात की गई है, जो राजा मूलवर्मन द्वारा किया गया था। फिफ्थ सेंचुरी के बाद के तो बहुत से आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस हैं, ट्रैवल अकाउंट्स और लिटरेरी वर्क्स जैसे कि नगरा क्रेतगमा मौजूद हैं, जो कि हिंदू indonesia के बारे में हमें जानकारी देते हैं। चाइनीज बुद्धिस्ट मंक और ट्रैवलर फाहेन का शिप इंडिया से वापस चाइना जाते समय जावा आइलैंड पर कुछ समय के लिए फंसा रहता है और वो यहां भारत के जैसे ब्राह्मण कल्चर फ्लरिश होने की बात लिखते हैं। ये साल था 414 सीई। फोर्थ सेंचुरी सीई से सिक्सटींथ सेंचुरी सीई के बीच indonesia में फ्लरिश होने वाले प्रोमिनेंट हिंदू और बुद्धिस्ट किंगडम्स थे कुटाई, श्रीविजय, सुंडा, तरुमनाग्रा, मातरम, मजापिट, संजय, शैलेंद्र, सिंघासरी एटसेट्रा।
टेंथ से इलेवेंथ सेंचुरी के अराउंड indonesia की पॉलिटिक्स में साउथ इंडिया के चोला किंग्स का इन्फ्लुएंस काफी बढ़ जाता है। इस पीरियड में आर्ट, लिटरेचर और आर्किटेक्चर में भी काफी डेवलपमेंट्स देखे जाते हैं। कुछ नोटेबल लिटरेरी वर्क्स थे अगस्त्य पुराण और वेरियस काकाविंस, जो कि रामायण, महाभारत और लोकल लेजेंड्स पर लिखे गए पोएटिक एक्सपोजिशंस को कहा जाता है। ट्वेल्थ सेंचुरी के बाद अरब और पर्शियन ट्रेडर्स का आगमन indonesia में शुरू हो जाता है और उन्हीं के साथ यहां आता है इस्लाम और Islamic missionaries. Gradually ancient Hindu civilization यहां से गायब हो जाता है और इंडोनेशियन आर्किपेलागो मुस्लिम्स द्वारा डोमिनेट किया जाने लगता है। लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि hindu culture भी यहां से खत्म हो जाती है? जी नहीं। hinduism का प्रभाव और इसका कल्चरल इन्फ्लुएंस तो आज भी indonesia में देखा जा सकता है। आइए कुछ उदाहरण के जरिए इसको समझते हैं। Hindu heritage in present day Indonesia. दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि indonesia का नेशनल एम्बलम गरुड़ है? जी, गरुड़, जो कि हिंदू मिथोलॉजी में एक डीपली रिस्पेक्टेड सिंबल है, क्योंकि इसे लॉर्ड विष्णु का वाहन माना जाता है। बाली, सुलावेसी, सेंट्रल कालीमंतन और साउथ सुमात्रा indonesia के ऐसे रीजन्स हैं जहां लार्ज हिंदू कम्युनिटीज आज भी रिजाइड कर रही हैं। hinduism और बुद्धिज्म दोनों को ही indonesia में ऑफिशियल रिलीजन का स्टेटस दिया गया है। इंडोनेशियंस ने अपने आर्टिस्टिक और कल्चरल हेरिटेज को काफी अच्छी तरह से प्रिजर्व किया हुआ है। रामायण और महाभारत जैसे हिंदू एपिक्स का इन्फ्लुएंस यहां के डांस और थिएटर परफॉर्मेंसेस पर साफ देखा जा सकता है। उदाहरण के तौर पर यहां की वायांग परफॉर्मेंसेस, जो शैडो पपेट थिएटर का एक फॉर्म है, इसे यूनेस्को द्वारा इनटैंजिबल कल्चर हेरिटेज की लिस्ट में भी शामिल किया गया है। इसकी थीम्स रामायण और महाभारत से ही इंस्पायर्ड होती हैं। इस तरह जावानीज स्टाइल में परफॉर्म होने वाली रामायण बैले है, जो 1961 से कंटिन्यूअसली परफॉर्म की जा रही है। इसमें रामायण की स्टोरी को डांस और ड्रामा के कॉम्बिनेशन के रूप में शो किया जाता है। 2012 में गिनीज बुक द्वारा इसे most continuously staged performance in the world का खिताब दिया गया है। इसके अलावा indonesia में प्रेजेंट न्यूमरस मैजेस्टिक टेम्पल्स भी यहां के हिंदू और बुद्धिस्ट हेरिटेज को प्रिजर्व किए हुए हैं। इसमें सबसे फेमस है बोरोबुदूर टेम्पल कॉम्प्लेक्स, जिसे शैलेंद्र डायनेस्टी के रूलर्स ने बिल्ड कराया था। ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट बुद्धिस्ट टेम्पल है और एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। इसके अलावा आदकासा टेम्पल है, जो कि लॉर्ड ब्रह्मा को डेडिकेटेड है। बटुकारू टेम्पल लॉर्ड महादेव को डेडिकेट किया गया है और बटूर टेम्पल लॉर्ड विष्णु को डेडिकेटेड है। indonesia में लोकेटेड प्रम्बनन टेम्पल कॉम्प्लेक्स भी काफी फेमस है। ये 200 से ज्यादा टेम्पल्स का ग्रुप है और इसे नाइन्थ सेंचुरी एडी में संजय डायनेस्टी के रूलर्स द्वारा बिल्ड कराया गया था।
यहां मेनली ईश्वर के त्रिमूर्ति फॉर्म की वर्शिप होती है। हालांकि सबसे इंपॉर्टेंट डेटी लॉर्ड शिवा को ही माना जाता है। यहां पर मौजूद गॉडेस दुर्गा का स्कल्पचर अपने आप में आर्टिस्टिक मास्टरपीस का एक शानदार उदाहरण है। इस टेम्पल कॉम्प्लेक्स का कंपैरिजन कैम्बोडिया के अंकोर वाट टेम्पल से किया जाता है। इसके अलावा इंडोनेशियन लैंग्वेज में भी hinduism का इन्फ्लुएंस नजर आता है। लोकल लैंग्वेज में बोले जाने वाले बहुत से वर्ड्स संस्कृत वर्ड्स के समान हैं, जैसे कि युद्ध, वार्ता, विहारा एटसेट्रा। साथ ही डेली लाइफ में परफॉर्म किए जाने वाले बहुत से रिचुअल्स और बिलीफ्स तो hinduism से इंस्पायर्ड हैं ही। बाली आइलैंड पर hinduism का मेन सिंबल स्वास्तिका या व्हील ऑफ द सन है। यह स्वास्तिका सिंबल इंडियन रिलीजन्स में भी वाइडली यूज किया जाता है और माना जाता है कि ये शक्ति या एम्पावरमेंट के सेक्रेड फोर्स को इवोक करता है। कंक्लूजन। दोस्तों, indonesia के हिंदू हेरिटेज की स्टडी करने के बाद हम इतना तो जरूर कह सकते हैं कि अगर आप indonesia जाएंगे तो यहां के कल्चर को देखकर हो सकता है कि एक बार को आप भी कंफ्यूज हो जाएं कि आप भारत में हैं या किसी दूसरे देश में। बाली आइलैंड को the island of thousand temples के नाम से जाना जाता है। indonesia में डेवलप हुआ कल्चरल एसिमिलेशन अपने आप में यूनिक, क्योंकि भारत के बाहर यहां एक ऐसा एरिया बना जहां hinduism और बुद्धिज्म एक साथ फ्लरिश हुए। हालांकि ट्वेल्थ सेंचुरी के बाद नॉर्दर्न इंडिया में इस्लामिक डायनेस्टी के आगमन से indonesia में भी चेंज देखने को मिला। मिडीवल एरा में ही indonesia इस्लामिक कल्चर के साथ न्यू सिंथेसिस करने को तैयार बैठा था और ऐसा हुआ भी। इसके बावजूद आज भी indonesia ने अपने रिच hindu कल्चर को प्रिजर्व किया हुआ है। indonesia के फाइव नेशनल प्रिंसिपल्स में से एक है भिन्निका तुंगल इका, जिसका अर्थ होता है यूनिटी इन डाइवर्सिटी। इसे हायम वुरुक के रेन में लिखी गई पोएम सुतासोमा से लिया गया है और ये एकदम सटीक तरीके से इंडोनेशियंस द्वारा अपने कल्चरल हेरिटेज की रिस्पेक्ट को डेमोन्स्ट्रेट करता है। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।